तो जय हिंद दोस्तों, आप सभी को स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Mukesh math पे। तो मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आज हम आपसे बात करने वाले हैं एक नंबर सिस्टम का छोटा सा टॉपिक जो बहुत ही बेहतरीन एकदम बारूद के गोला जैसा है। तो अगर आप इससे अपरिचित हैं तो आप एक बार जरूर देखिए। तो आज हम आपके सामने पेश करने वाले हैं ग्यारह के विभाज्यता के नियम जो बच्चे को अक्सर दिक्कत करता है। तो आइए हम आपको समझाते हैं बेहतरीन ढंग से और हर चीज को आपके सीधा दिमाग में हम पेश करेंगे। आइए, तो ये रहा ग्यारह के विभाज्यता के नियम। हालांकि हम यहाँ पे ग्यारह के विभाज्यता के नियम इसलिए रखे हैं, ऐसा नहीं कि आप नहीं जानते, जानते हो, लेकिन इसे शॉर्ट में कैसे सबसे फास्ट बनाया जा सकता है जिसे एकदम कम समय में हम सवाल को आंसर तक ला सकते हैं और सवाल को बना पाएंगे, तो वो तरीका हम आपके सामने रख रहे हैं। देखिए, पहले से हम जानने, जानते हैं कि ग्यारह के विभाज्यता के नियम कहा जाता है कि एक सेकेंड और आप इस वीडियो में बस अपना चार मिनट कीमती समय देखिए, फिर उसके बाद आज के बाद ग्यारह विभाज्यता का नियम आएगा, इतना फास्ट बनाइएगा, ये गारंटी है। आप दो से तीन मिनट आप रुक जाइए, आप यहां पर देख सकते हैं। पहले हम लोग ये जानते थे ग्यारह विभाज्यता का नियम कि अल्टरनेटिंग डिजिट का सम लेते थे, सात हो गया फिर एक है, अल्टरनेटिंग डिजिट का सम लेते थे और उसके बाद जो डिफरेंस आता था अल्टरनेटिंग डिजिट का सम का डिफरेंस या तो जीरो आ जाए या ग्यारह का कोई मल्टीपल आ जाता था, तो हम समझे थे कि ग्यारह से विभाज्य होगा, अन्यथा नहीं। लेकिन ये बिल, ये तरीका बिल्कुल बेहियात है और ऐसे अगर आप बनाते हैं तो आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा, इसीलिए आप ऐसे ना बनाएं तो ज्यादा बेहतर है। अब एक मेरा शॉर्ट तरीका आप समझिए और दिमाग को खोल को आप समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर और आपके सामने कोई भी टॉपिक है या कोई सवाल है जो आपको बहुत ज्यादा तकलीफ देता है, आप कमेंट बॉक्स में जरूर डालेंगे, हम उसको गारंटी की शॉर्ट करके आपको देंगे। तो आज के बाद इसको नॉर्मल थ्योरी समझिए कि हम क्या करने वाले हैं। आप राइट साइड से चलिएगा और राइट साइड से चलिएगा और आप इस तरह से घटाते चलिए कि ये आठ है ये छह है, तो आठ में से छह हो गया तो प्लस दो, विथ साइन आपको लेना है, साइन लेते चलना है। ध्यान रहे फिर से कैसे करेंगे, आठ में से छह हो गया दो बच गया, पांच में से तीन गया प्लस पांच में से दो गया प्लस का तीन हुआ, तीन में से नौ गया तो तीन में से नौ जाएगा तो माइनस का छह बचेगा। यहां देखिए बच गया तीन में से नौ चल गया, सात में से एक जाएगा, सात में से एक जाएगा तो आपका प्लस का छह बचेगा, और दो में से पांच जाएगा तो यहाँ पर माइनस का कितना बचेगा, पांच बचेगा। और अब जो आया आपके सामने सबको जोड़ दीजिए, प्लस छह माइनस छह कट जाएगा, तीन और दो पांच प्लस में और माइनस में पांच एक कट जाएगा, मतलब जीरो आ गया। इसका मतलब ये हुआ कि ग्यारह से पूरा पूरा क्या होगा, विभाज्य हो जाएगा। या तो जीरो आ जाए ऐसे करने के बाद, या तो ग्यारह आ जाए या ग्यारह का मल्टीपल आएगा। बहुत ही बेहतरीन तरीका से आप सवाल को सोल्व कर सकते हैं।
मान लेते हैं गोली मार दी, इसमें आपको नहीं समझ में आएगा, छोड़ दीजिए। हम आपको ऐसा हो ही नहीं सकता कि हम आपको समझाएँ और आपको समझ में ना आए। आइए आपके सामने दूसरा प्रश्न है। हमने बोला कि राइट साइड से चलो, कटेगा कि नहीं कटे, यस और नो। कैसे कहें, आठ में से सात गया, कितना बचेगा, प्लस के वन बोलिएगा, प्लस के वन। यहाँ बोलिए एक में से दो जाएगा तो यहाँ पर माइनस के वन बचेगा। यहाँ से तीन में से सात जाएगा तो माइनस का चार बचेगा, चार बचेगा। यहाँ बोलिए छह में से पाँच जाएगा तो छह में से पाँच जाएगा तो प्लस का वन बचेगा। और यहाँ से चार में से कुछ नहीं, इधर कुछ नहीं रहेगा तो ज़ीरो, तो चार में से ज़ीरो जाएगा तो प्लस का चार बचेगा। इसको सबको जोड़ दीजिए। देखिए प्लस का चार माइनस का चार खत्म हो जाएगा, प्लस का वन माइनस का वन खत्म होगा, वन बचेगा। तो हमने क्या बताया, या तो पूरा खत्म हो जाए, ज़ीरो आ जाए तब ग्यारह से कटेगा, और नहीं तो इसको कैलकुलेट करेगा बाद ग्यारह का कोई मल्टीपल आ जाएगा तब ग्यारह से कटेगा। एक आया मतलब ये नंबर ग्यारह से नहीं कटेगा, इसीलिए भी संख्या ग्यारह से विभाज्य नहीं होगा। बताइए, बहुत ही जबरदस्त और आपको मजा आ जाएगा इस वीडियो में, गारंटी है। आइए अब इसके अगले सवाल, ये तो नॉर्मल हो गया सीधा प्रश्न, अगर इसको चेंज करके देता है तो ऐसे प्रश्न आपके सामने देखने को मिलेगा। अब आपसे पूछेगा कि बताइए कि x के जगह पर हम क्या डालेंगे कि 11 से पूरा पूरा विभाज्य है, तो ऐसे सवाल को भी आप गारंटी है कि बना लीजिएगा। देखिए क्या करने वाले हैं, इसको समझिएगा। दो में से पांच गया, माइनस के तीन लिख दो, x में से नौ जाएगा तो यहाँ पर x minus नौ लिखिएगा। यहाँ देखिए आठ में से सात जाएगा तो प्लस के वन बचेगा, और यहाँ छह में से तीन चल जाएगा तो यहाँ प्लस का तीन बचेगा, और यहाँ दो में से कुछ नहीं तो ज़ीरो है, यानी यहाँ पर प्लस का क्या बचेगा, दो बचेगा, खत्म। अब इसको छह से सात, अब इसको क्या कीजिए, काट दिए। देखिए तीन प्लस का है, माइनस का तीन खत्म हो जाएगा, प्लस का दो और प्लस का एक क्या हो जाएगा, तीन हो जाएगा, और प्लस यहाँ पर x minus नौ हो जाएगा। अब इसको सोल्व कीजिए, सोल्व कीजिएगा तो माइनस नौ है प्लस तीन है तो माइनस के छह बचे तो x minus छह। अब आप ही बताइए ग्यारह से कटने के लिए यहाँ पर जो कैलकुलेशन है या तो जीरो आना चाहिए, ग्यारह का मल्टीपल आना चाहिए। तो आप ही बताइए यहाँ पर ग्यारह लाने के लिए यहाँ पर सत्रह रखेंगे और x का वैल्यू सत्रह रखिएगा तब ग्यारह आएगा। क्या x का वैल्यू सत्रह संभव है? क्योंकि ये सिंगल डिजिट नंबर है, तो इसीलिए हम जीरो लाने के लिए x का वैल्यू कितना रखें, छह, छह में से छह गया जीरो। तो अगर आपसे पूछे कि x का वैल्यू क्या होगा, तो इस प्रश्न का उत्तर कितना बनेगा, छह। जैसा ही छह रखें तो ग्यारह से कट जाएगा। तो ये बहुत ही बेहतरीन तरीका था ग्यारह की विभाज्यता के नियम।
तो आइए आप लोग अगर यहाँ तक वीडियो देख लिए शुरू से अंत तक, आपको बहुत बहुत thank you. और अगर कोई भी टॉपिक से अगर आपको परेशानी रह जाता है तो आप एक बार जरूर हमको बताइएगा। चलिए इस सवाल का आंसर जो है कमेंट बॉक्स में एक बार जरूर देंगे, जो तरीका हमने बताया। ये ग्यारह से कटिया कि नहीं, आपको कमेंट बॉक्स में यस और नो लिखना। क्वेश्चन नंबर चार कट जाएगा तो यस लिखना, नहीं कटेगा तो नो लिखना। और यहाँ पर ग्यारह से विभाज्य है तो बाई का वैल्यू क्या होगा, यानी कि बाई का वैल्यू कितना डालेंगे ग्यारह से कट जाएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत। और हाँ, साथ ही में ध्यान रखिएगा, कमेंट करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा, और जो भी टॉपिक्स आपको दिक्कत है एक बार जरूर भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद जय भारत।